नमस्कार, कक्षा दस एक्सरसाइज चार पॉइंट तीन का क्वेश्चन नंबर तीन, इसका दूसरा भाग हम कर रहे हैं। हमें यहाँ पर एक समीकरण दी गई है, हमें इसको बनाना है द्विघात समीकरण। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों देखिए, हमारे पास है एक बटा एक्स प्लस चार माइनस एक बटा एक्स माइनस सात बराबर ग्यारह बटा तीस। आप इसको ध्यान से एक एक स्टेप करके समझना। सबसे पहले मैंने क्या किया, यहाँ पे एक बटे का निशान लगाया, ये जो दोनों हरे थी इनको आपस में गुना कर दिया। इससे क्या होगा, इन दोनों हरों का लघुत्तम आ जाएगा। अब क्या करेंगे, इसको, इस लघुत्तम को नीचे वाले से भाग ऊपर वाले से गुना, ये आपने पहले भी समझा हुआ है। तो x plus चार गुना x minus सात को नीचे वाले से भाग करेंगे। जब भाग करेंगे तो x plus चार से x plus चार कट जाएगा, बाकी बच जाएगा x minus सात। ठीक है बच्चों, इस पूरे को इससे भाग किया तो x plus चार से x plus चार कट जाएगा, भाग हो रहा है, इससे ये कट जाएगा, बाकी बच जाएगा x minus सात। ये x minus सात ऊपर एक से गुना हो जाएगा तो हमारे पास बन गया x minus सात। ठीक है बच्चों, आगे है माइनस का निशान, तो मैंने माइनस का निशान लगा दिया। अब ये वाला लघुत्तम इससे भाग होगा। ठीक है बच्चों, ये x plus चार गुना x minus सात इससे भाग होगा, तो x minus सात से x minus सात कट जाएगा। यहाँ x plus चार x plus चार कटा था ना, ऐसे यहाँ पर x minus सात से x minus सात कट जाएगा। इन दोनों में से ये कट गया तो बाकी क्या बच गया, ये x plus चार बच गया। ये x plus चार ऊपर माइनस एक से गुना हो जाएगा। अब माइनस तो लिख दिया बाहर, x plus चार एक से गुना होके बन जाएगा x plus चार। ठीक है बच्चों, राइट साइड पर है ग्यारह बटा तीस। हमें क्या बोला गया, x minus चार भी नहीं हो सकता, सात भी नहीं हो सकता, क्योंकि माइनस चार होगा तो नीचे यहाँ जीरो बन जाएगा, सात होगा तब भी यहाँ नीचे जीरो बन जाएगा। दोनों केसेस में ये इन्फिनिटी हो जाएगा जो हमें चाहिए नहीं। ठीक है, इसको सिर्फ यही देखना कि ये ज़ीरो नहीं हो सकते, बस इसका यही काम है, बस क्वेश्चन आपका मेन ये है। अब हम इसे आगे हल करते हैं बच्चों, देखो कैसे हल होगा। मैंने यहाँ लगाया बटे का निशान, ऊपर देखिए क्या है, x minus सात, माइनस इंटू एक्स हो गया minus x, minus into plus हो गया माइनस चार बराबर ग्यारह बटा तीस। अब नीचे क्या होगा, दो ब्रैकेट्स हैं आपस में गुना हो रही हैं, तो आपको पता है कि पहले ये नंबर इन दोनों से गुना होगा, फिर ये नंबर इन दोनों से गुना होगा। तो सबसे पहले ये x इन दोनों से गुना होगा, x को x से गुना किया x स्क्वायर, फिर इस x को माइनस सात से गुना किया माइनस सात एक्स, अब ये चार x माइनस सात से गुना होगा, चार को x से गुना किया प्लस चार x plus into minus minus चार साते होता है अट्ठाईस। अब हम इसे हल करेंगे बच्चों। देखिए प्लस एक्स के साथ माइनस एक्स कट जाएगा, बाकी बच गया माइनस सात माइनस चार, माइनस माइनस प्लस सात और चार होता है ग्यारह, साइन माइनस का, तो ये आ गया माइनस ग्यारह। नीचे बच गया x square minus plus minus, सात में से चार माइनस किया तीन एक्स, साथ में साइन बड़ी रकम का माइनस, आगे है माइनस अट्ठाईस बराबर ग्यारह बटा तीस। ठीक है बच्चों, ध्यान से देखेंगे तो ये ग्यारह से ये ग्यारह भी कट जाएगा। अब यहाँ एक माइनस बच गया, हम इनको कर देंगे cross multiply. X square minus तीन एक्स माइनस अट्ठाईस, जब इधर कुछ नहीं बचा तो वन बचा, इससे वन से गुना होगा तो ये रकम ऐसे ही बन जाएगी एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस अट्ठाईस। ठीक है जी, और यहाँ देखिए तीस जब माइनस एक से गुना होगा तो बन जाएगा माइनस तीस। अगले स्टेप में एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस अट्ठाईस, ये माइनस तीस है, इसको भी बराबर से इधर ले आओ तो ये बन जाएगा प्लस तीस, बराबर को क्रॉस करते ही इसका निशान चेंज हो जाएगा और बाकी बच गया ज़ीरो। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस प्लस माइनस तीस में से अट्ठाईस गए दो, साइन बड़ी रकम का प्लस बराबर ज़ीरो। अभी तक हमने बच्चों क्या किया है, हमें ये एक समीकरण दी थी, इसको हल कर करके कर करके कर करके हमने अभी एक द्विघात समीकरण बनाई है। अब हम द्विघात सूत्र लगाकर इस द्विघात समीकरण के मूल निकालेंगे, जैसे आप पिछले प्रश्नों में करते रहे हैं। तो हम लिखेंगे द्विघात सूत्र के अनुसार x किसके बराबर होता है, minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए के बराबर होता है। अब यहाँ से देखिए, इसको जब a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो के साथ मिलाएंगे तो एक्स स्क्वायर के साथ वन, एक्स स्क्वायर के साथ ए, इसका मतलब ए हो गया वन। एक्स के साथ है माइनस तीन, एक्स के साथ है बी, तो बी हो गया माइनस तीन। बिना एक्स वाली रकम है प्लस दो, यहाँ है प्लस सी, इसका मतलब सी हो गया दो। ये तीन वैल्यूज हमारे पास आ गई हैं। इन्हें हमें हमें इन्हें अब इन तीन वैल्यूज को अब हमने इस फार्मूले में रखना है। ठीक है बच्चों, आइए देखते हैं। X बराबर माइनस तो माइनस बी, बी कितना है माइनस तीन, तो माइनस तीन plus minus under root B square, B है माइनस तीन यानी माइनस तीन का स्क्वायर माइनस का minus four into A, A कितना है बच्चों देखो वन, इंटू सी, सी है ना यहाँ पे देखो सी कितना है दो। अब तक तो आपको फॉर्मूला याद हो गया होगा, बटा two A, two into A कितना है वन। इसे अब हम हल करेंगे, माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये आ गया तीन plus minus under root minus का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर होता है नौ माइनस चार एकम चार दूनी आठ बटा टू वन द टू. तो आइए इसको यहीं पे हल करते हैं। तीन प्लस माइनस नौ में से आठ माइनस किया एक बटा दो। इसे फिर से थोड़ा सा आगे हल कर लेते हैं। तीन प्लस माइनस एक का रूट होता है एक बटा दो। अब बच्चों एक बार हमने वैल्यू प्लस लेनी है यहाँ पर, एक बार लेनी है माइनस। तो देखिए मेरे पास जगह थोड़ी कम है तो मैं थोड़ा सा टाइट करके लिख रहा हूँ। X बराबर तीन, जब प्लस की वैल्यू लेंगे तो देखो ये बन गया प्लस एक बटा दो। इसी प्रकार से जब माइनस वैल्यू लेंगे तो बन जाएगा x बराबर तीन, प्लस की जगह अब हो गया माइनस एक बटा दो। ठीक है बच्चों, आइए हम यहाँ करते हैं इस नए कागज़ पे। X बराबर, देखिए अभी हमने किया था x बराबर तीन प्लस एक बटा दो, तो तीन प्लस एक कितना होता है चार बटा दो। इसी प्रकार से यहाँ हो जाएगा बराबर तीन माइनस एक, तीन में से एक माइनस किया दो बटा दो। तो इन्हें हम हल कर लेते हैं। देखिए दो से चार कट जाएगा, दो दूनी चार, तो x की वैल्यू कितनी आ गई दो। यहाँ आ गया दो एकम दो, तो x का मान कितना आ गया एक। इसका अर्थ ये है हमारे पास x की दो वैल्यूज आ गई, यानी हमारे दो मूल निकल गए। तो देखिए ये हमारा क्वेश्चन था, हमें बड़ी मुश्किल से एक समीकरण दी हुई थी, है ना, बटे वाली, और उसमें भी x प्लस चार एक्स माइनस सात, तो देखने में बड़ी मुश्किल लग रही थी। हमने सबसे पहले इसे सरलता से हल किया, धीरे धीरे हल करके हमने यहाँ पर आकर एक द्विघात समीकरण बनाई। उसके बाद द्विघात सूत्र के अनुसार हमने इसे धीरे धीरे हल किया। हल करने के पश्चात हमने देखा हमारे पास दो मूल आ गए, x बराबर दो और x बराबर एक। यही इस प्रश्न का उत्तर है।
आपको यदि ये क्वेश्चन कहीं से ना समझ आया हो तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे जाकर एक बार पुनः देखिएगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको और ये प्रश्न आपको ज़रूर समझ आएगा। धन्यवाद।